दोस्तों आज हम आपको चीन की सबसे लंबी दीवार ग्रेट वॉल के बारे में दस ऐसे तथे बताने जा रहे हैं जिनके बारे में शायद ही आप लोग जानते होंगे दोस्तों चाइना की ये दीवार दुनिया के साथ अजूबों में शामिल है और ये दीवार अपने निर्मान के समय मजबूती और पुराने इतिहास के कारण विश्व में प्रसित है तो चलिए दोस्तों हम उन दस महतपूर्ण तत्यूं की ओर चलते हैं नमबर एक चीन के पूर्व समराट किन शी हुआं की कलपना के बाद दीवार बनाने में करीब 2000 साल लगे थे नमबर दो इस दीवार की लंबाई 6400 किलो मीटर है ये दुनिया में इंसानों की बनाई सबसे बड़ी सरंचना है नमबर तीन दीवार को बनाते समय इसके पत्थरों को जोड़ने के लिए चावल के आटे का इस्तिमाल किया गया था नमबर चार इस दीवार में कई खाली जगहें भी हैं यदि इन खाली जगहों को भी जोड़ दिया जाए तो इसकी लंबाई 8848 किलो मीटर हो जाएगी देश की रक्षा के लिए बनाय गया था लेकिन बात में इसका इस्तिमाल परिवहन और सामान को एक जगह से दूसरी जगह पर पहुचाने के लिए किया जाने लगा था नमबर साथ इस चीनी दीवार को देश की रक्षा के लिए बनाय गया था लेकिन ये दीवार अजिये न रह सकी क्योंकि चंगेज खान ने 1211 में इसे तोड़ा और पार कर चीन पर हमला किया था नमबर आट, 1960 और 70 के दशक में लोगों ने इस दीवार से इंटे निकाल कर अपने लिए घर बनाने शुरू कर दिये थे लेकिन बाद में सरकार ने सुरक्षा बान दी थी हाला कि चोरी आज भी होती है और तसकर बाजार में इसकी एक इंट की कीमत तीन पॉंट मानी जाती है नमबर नौ, आकडों के अनसार इसे बनाने में करीब 10 लाक लोगों ने जाने कवाई थी इसी कारण इस दीवार को दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान भी कहा जाता है नमबर दस, बराक उबामा, रिचर्ड निक्सन, रानी एलिजबेट टू और जापान के समराड अकीहितों सहे दुनिया भर के करीब 400 नेता इस दीवार को देख चुके हैं दोस्तों अगर आपको मौका मिले दुनिया के साथ अजूबों में से किसी एक को देखने का तो आप किस अजूबे को देखना पसंद करेंगे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तोसे लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और देख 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 आए आपको देख दूबे चैनल यू थेंक हिंदी थैंक्स फो वाचिंग